Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि जो आपका voter id card है उसको अब aadhar card से link करवाना अनिवार्य हो गया है, कंपलसरी हो गया है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको थंबनेल से भी पता लग गया होगा कि आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि क्या आप कैसे ही घर बैठे बैठे ऑनलाइन ही अपने voter id card को अपने aadhar card से link कर सकते हैं। जो आपकी voter id है उसको आप अपने आधार से link कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो अपने वोटर कार्ड को आपको aadhar card से link करने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है। प्ले स्टोर की जो एप्लीकेशन है आपकी उसको ओपन कर लेना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है। यहाँ पे आप लिखेंगे वोटर हेल्पलाइन, ठीक है, इसको आपको सर्च करना है और इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। तो मैंने इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ, अगर आपके पास ऑलरेडी है तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है जब तक मेरे फ़ोन में ये इंस्टॉल होए। तो इंस्टॉल हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद आपको सिंपल इस ओपन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ओपन वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो ये एप्लीकेशन है ये कुछ इस तरीके से आपके सामने ओपन होने लग जाएगी। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। तो यहाँ से आपको कुछ नहीं करना, नीचे आके आपको I agree का बॉक्स दिखाई देगा, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद आपके सामने लैंग्वेज पूछेगा या आप किस लैंग्वेज में इस एप्लीकेशन को चलाना चाहते हैं, तो इसमें इंग्लिश सेलेक्ट है तो मैं इसे एज इट इज़ रहने दूंगा, आपको भी एज इट इज़ रहने देना है। उसके बाद आपको नीचे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले जो वोटर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, language setting, new voter registration, deletion, correction, और इसमें आपको लास्ट में ये फॉर्म बी, form 6b दिखाई देगा। लास्ट ऑप्शन है जो इलेक्टोरल वाला, उस पर आपको क्लिक कर देना है। आपको aadhar card अपना link करना है इससे, तो आपको इस वाले लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, ठीक है, नेक्स्ट पेज ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना है जो आपके voter id card में है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से नंबर डाल देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दिया है। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना है। तो मैं सेंड ओटीपी पे क्लिक करके उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे आपको लेट्स स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है। लेट्स स्टार्ट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने ये पेज ओपन आ गया।
Do you already have voter ID number, मतलब आपके पास voter id card है उसका, अगर आपके पास voter id card है तो उस पर आपका नंबर भी होगा, और अगर आपके पास voter id card नहीं है तो आपको नीचे इस वाले को सिलेक्ट करके नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। फिर आपसे ये और डिटेल पूछेगा, जैसे मैं नेक्स्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपके पास voter id card नहीं है, आईडी नंबर नहीं है, तो यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स डाल के, सारी नाम डाल के, ठीक है, पेरेंट्स का नाम डाल के, जेंडर डाल के, एज, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे आप सारी चीज़ें डाल के अपना voter id नंबर पता कर सकते हैं। मैं बैक आ जाता हूँ और मेरे पास ज़्यादातर लोगों के पास voter id card है, तो हम येस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपको बोल रहा है कि please enter your voter ID number, तो यहाँ पे हम अपना voter id का जो नंबर है हमारे कार्ड का, वो नंबर हम यहाँ पे फिल कर देंगे। तो मैं जल्दी से यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अपना voter id नंबर डाल दिया है। आपको भी अच्छे से चेक करके सही नंबर अपना यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपको अपनी स्टेट जो है वो सिलेक्ट करनी है। तो मैं स्टेट पे क्लिक करता हूँ, सिलेक्ट स्टेट पे, और यहाँ से आपकी जो भी स्टेट है आप वो स्टेट को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे फेस डिटेल्स का एक ऑप्शन मिलता है, आप चाहें तो यहाँ पे फेस डिटेल भी कर सकते हैं। जैसे मैं फेस डिटेल पे क्लिक करूँगा तो ये मुझसे कह रहा है कि यहाँ पे आपको फेस डिटेल पे नहीं, सीधा प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो हम प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे और प्रोसीड वाले बटन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस voter id जो आपने नंबर डाला है इससे सारी डिटेल आपकी ऑटोमेटिक यहाँ पे शो होने लग जाएगी। आपका नाम क्या है, एज क्या है, जेंडर क्या है, ठीक है, यहाँ पे सारी डिटेल आपको शो होने लग जाएगी। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे नेक्स्ट का एक बटन दिखाई देगा, आपको सिंपल इस नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये सारी डिटेल्स आ जाएंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका नाम ऑटोमेटिक डला हुआ आ रहा है कि I am this नाम आ रहा है आपका, enrol enrolled in electoral roll of आपका कौन सा एरिया है वो भी यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आपका E P I C number भी आ रहा है ऑटोमेटिक, जो हमने voter id नंबर होता है, ठीक है। यहाँ पे ये सारी चीज़ें टिक लगे हुए आ रहे हैं, ठीक है, ये डले हुए हैं सारे इसमें। उसके बाद आपको यहाँ पे आधार डिटेल्स बोल रहा है, आपको आपका आधार कार्ड जो है मोस्टली सबके पास आधार कार्ड होता है, तो यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन और दे रखा है कि I am not able to furnish my Aadhaar number because I don't have Aadhaar number. तो यहाँ पे हम जो ये रेड बॉक्स, जहाँ पे जो ये रेड लिखा हुआ है I am not able वाला, इसके आगे बॉक्स जो है उस पर क्लिक करेंगे अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक डॉक्यूमेंट की एक यहाँ पे बोल रहा है हमें कि इसमें से डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करें, हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके पास जो है driving licence, PAN card, passport, जो भी यहाँ से आपको डॉक्यूमेंट इनमें से कोई भी अगर आपके पास है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
उसके यूज़ कर सकते हैं आप। यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन है, यहाँ पे वो फाइल अपलोड कर सकते हैं जेपीजी, ठीक है। और उसका जो साइज़ है वो दो एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, दो एमबी से कम की फ़ाइल होनी चाहिए, ठीक है। जो भी आपका डॉक्यूमेंट है यहाँ पे वो अपलोड कर सकते हैं आप इनमें से। उसके बाद हमारे पास आधार कार्ड है, मोस्टली सबके पास होता है, तो मैं यहाँ पे आधार नंबर डाल दूँगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे आधार नंबर डाल दिया है, आप देख सकते हैं इसके सामने जो ये ग्रीन कलर का टिक लगा हुआ आ गया है, मतलब ये सही है। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर बोल रहा है ये डालने के लिए, यहाँ पे ईमेल आईडी और यहाँ पे प्लेस जहाँ पे आप रहते हैं वो सब आप यहाँ पे फिल कर देंगे। तो मैं जल्दी से ये तीनों चीज़ें फिल कर देता हूँ। तो मैंने ये तीनों चीज़ें डाल दी हैं। अब इसके बाद हमें क्या करना है, डन जो यहाँ पे लिखा आ रहा है हमें सिंपल इस डन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपका फॉर्म है वो इस तरीके से खुल गया है। आप चाहें तो यहाँ पे अपनी जो भी आपने डिटेल्स डाली हुई हैं वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं और इसमें कुछ एडिट करना हो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। सारी चीज़ें यहाँ पे आप एडिट भी कर सकते हैं, कैंसिल करके दोबारा आप एडिट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सब कुछ ओके है तो यहाँ पे आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। तो मैं कंफर्म पे क्लिक करूँगा और कंफर्म पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सामने ये ओपन हो गया है कि your application has been submitted successfully और हमें मैसेज भी आ गया है। तो अब ये जब वहाँ से वेरीफाई हो जाएगा तो आपका जो आधार कार्ड है वो आपकी voter id card से लिंक हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने voter id card को अपने आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं ऑनलाइन बहुत ही आसानी से।
तो फ्रेंड्स, अब आप ये आसानी से अच्छे से सीख गए होंगे कि आप कैसे घर बैठे-बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही सिर्फ एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उसके ज़रिए आप कैसे अपने voter id card को अपने आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी आपके माइंड में है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.